अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मेरी आज की वीडियो का टॉपिक है money plant और आज की वीडियो बहुत स्पेशल होने जा रही है। आज money plant से रिलेटेड मैं आपको बहुत सी प्रॉब्लम्स, उसके सोल्यूशन और एक ज़बरदस्त खाद भी बताऊंगी। money plant के पत्ते अगर पीले हो रहे हैं और वो गिर रहे हैं और अगर आपके money plant के पत्ते ही नहीं आ रहे या फिर आपके money plant की ग्रोथ बहुत ज़्यादा रुकी हुई है और न्यू लीव्स नहीं आ रहे हैं, और अगर आपके money plant के पत्ते तो आते हैं लेकिन वो बहुत छोटे साइज़ में होते हैं, उनका साइज़ इंक्रीज नहीं होता, या फिर आपके money plant की जो ब्रांचें हैं बहुत ज़्यादा डेड होती हैं और उनमें फ्रेशनेस नहीं होती, या फिर आपके money plant के जो पत्ते हैं वो बिल्कुल भी चमकदार नहीं हैं। और इसके अलावा अगर आपका money plant के बहुत ज़्यादा बीमारियां अटैक कर चुकी हैं और आपके money plant के पत्ते बहुत ज़्यादा ख़राब हो चुके हैं, तो जितनी भी प्रॉब्लम्स money plant के हवाले से हैं उन सब का मैं सोल्यूशन एक ज़बरदस्त खाद की सूरत में लाई हूँ। ये खाद जब आप अपने पौधे में डालेंगे तो जितनी भी मैंने आपको प्रॉब्लम्स पौधों के हवाले से बताई हैं वो तमाम की तमाम इस एक खाद से हल हो जाएंगी। आपका money plant ना सिर्फ बहुत ज़्यादा झाड़ीदार बन जाएगा, उसके पत्तों का साइज डबल हो जाएगा, उसमें नए नए पत्ते निकलेंगे, पत्ते बहुत ज़्यादा चमकदार हो जाएंगे और उस पर किसी किस्म की कोई भी बीमारी नहीं होगी। तो money plant ke liye आज एक ज़बरदस्त खाद मौजूद है, आप ये अपने पौधे में ज़रूर इस्तेमाल कीजिएगा। इसमें किसी किस्म का कोई भी केमिकल नहीं है। ये एक ऐसी खाद है जो आप अपने घर में बआसानी खुद तैयार कर सकेंगे और ये खाद गर्मियों की खाद है, इसलिए आप बेफिक्र होकर इसको अपने पौधे में डालिए। आपका पौधा बहुत ही जल्द बड़े-बड़े पत्तों से और ज़बरदस्त खूबसूरती के साथ नजर आएगा। तो चलते हैं आज की वीडियो की तरफ। इसके लिए आपने ऐसा करना है कि आपने तीन से चार प्याज ले लेने हैं और फिर आपने इन प्याज के जो छिलके हैं वो उतार लेने हैं। इस खाद में हम प्याज के छिलके, इसके जो पील्स हैं वो यूज़ करेंगे, प्याज नहीं यूज़ करेंगे। प्याज आप अपने खाने में इस्तेमाल कर लीजिए और जो इसके छिलके होते हैं वो आपने खाद के तौर पर पौधे के लिए रखने हैं। तो मैं आपको ये बताती हूँ कि आपने ऐसा करना है, तीन से चार प्याज के छिलके ले लीजिए जो कि इस खाद के लिए ज़रूरी होंगे। लेकिन इसके साथ साथ मैं आपको प्याज की जो ये खाद है ये बता देती हूँ। जब भी आप अपने घर में खाना बनाते हैं बहुत से प्याज के छिलके बच जाते हैं, ये आप वेस्ट मत किया कीजिए, इससे पौधों की ज़बरदस्त खाद तैयार होती है। तो आपने ऐसा करना है कि जितने भी आपके पास प्याज के छिलके हुआ करें आप उनको धूप में अच्छे तरीके से कोई भी अखबार बिछाकर या कोई भी ट्रे ले लें, आप उसमें ये जो प्याज के छिलके हैं रख कर धूप में अच्छे तरीके से खुश्क कर लीजिए। चूँकि गर्मियों के दिन है और सूरज की रोशनी बहुत ज़्यादा तेज़ है, दर्जा हरारत बढ़ा हुआ है, तो ये जो प्याज के छिलके हैं आप एक से दो दिन इनको अच्छे से धूप लगवा लीजिए तो ये अच्छे से ड्राई हो जाएंगे। उसके बाद आपने इनको मिक्सी में डालकर अच्छे से इसका पाउडर बना लेना है। पाउडर बना लेने के बाद अब आप इसको किसी भी खुश्क हवा बंद जार में डालकर महफूज करके रख सकते हैं।
और ये कभी भी ख़राब नहीं होता है। पाँच से छः महीने तक ये खाद ज़बरदस्त आप अपने घर में अपने पौधों में इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इस तरह प्याज आप अपने खानों में इस्तेमाल कीजिए और इसके जो पील्स हैं वो आप अपने पौधों में खाद के तौर पर इस्तेमाल कीजिए। तो इसके लिए आपने ऐसा करना है कि आपने तीन से चार प्याज के छिलके ले लेने हैं, उनको आपने धूप में पहले खुश्क कर लेना है, फिर उनको मिक्सी में डालकर ग्राइंड करना है और उनका पाउडर बना लेना है। और अब आपने इसमें एक और चीज़ भी डालनी है और वो है नीम के पत्ते। नीम के पत्ते आपने दो मुट्ठी ले लेने हैं और फिर आपने उनको अच्छे से मिक्सी में डालकर इसका भी पाउडर बना लेना है। लेकिन अगर आपके पास नीम के पत्ते मौजूद नहीं है तो आप नीम खली भी इस्तेमाल कर सकते हैं। नीम खली आप तीन चम्मच इसमें डाल दीजिए। और फिर अब आपने इसमें एक और चीज़ ऐड करनी है, वर्मी कंपोस्ट। वर्मी कंपोस्ट की एक मुट्ठी आपने इसमें डाल देनी है। वर्मी कंपोस्ट पौधे के लिए बहुत ज़बरदस्त खाद होती है, चाहे गर्मी हो चाहे सर्दी हो। वर्मी कंपोस्ट पौधे पे ज़बरदस्त असर दिखाती है। ये पौधे के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है। वर्मी कंपोस्ट जो पौधे की मट्टी होती है उसको नरम करती है। इसके साथ साथ पानी जहाँ पौधे में डालते हैं तो वो उसको आसानी के साथ जो एक्स्ट्रा पानी होता है उसको रिलीज करने में मदद करती है, जो कि गमले के होल से बाहर चला जाता है। वर्मी कंपोस्ट चूँकि मिट्टी को नरम और सॉफ्ट कर देता है तो पौधे की जड़ें बहुत ज़्यादा तेज़ी के साथ फैलती हैं। और जैसा कि आप जानते हैं कि पौधे की ज़िंदगी का दारोमदार इसकी जड़ों पर ही होता है, क्योंकि जड़ों से ही पौधा पानी और खाद लेता है और फिर पौधा तनों से पत्तों तक पहुंचाता है और पौधे की पूरी ज़िंदगी का दारोमदार जो रूट्स हैं इस पर ही होता है। तो जितनी ज़्यादा रूट्स मजबूत होंगी, सेहतमंद होंगी, उतना ही ज़्यादा आपका पौधा भी खूबसूरत और सेहतमंद होगा। तो आपने एक मुट्ठी वर्मी कंपोस्ट इसमें डाल देनी है। फिर अब आपने इसमें एक और चीज़ ऐड करनी है और वो है हल्दी। हल्दी की एक चम्मच आपने इसमें डाल देनी है। हल्दी एंटीबायोटिक के तौर पे काम करती है। जो आपके पौधे के पत्ते खराब हो जाते हैं तो हल्दी इस्तेमाल कर लेने से आपके पौधे पे किसी किस्म की कोई भी बीमारी अटैक नहीं करेगी। तो अब आपने इन चारों को अच्छे तरीके से मिक्स कर लेना है। तो मिक्स कर लेने के बाद अब आपके पास ये एक ज़बरदस्त खाद तैयार हो चुकी है, जो कि आपके money plant की तमाम प्रॉब्लम्स का सोल्यूशन है। तो आपने ये खाद उस टाइम पे अपने पौधे को डालनी है जब आपके पौधे को पानी की ज़रूरत होगी। money plant के पौधे की जो मट्टी होती है वो हल्की नम रहनी चाहिए, लेकिन बहुत ज़्यादा खुश्क और बहुत ज़्यादा गीली नहीं होनी चाहिए। इन दो सूरतों में पौधा ख़राब होता है। तो आपने money plant को ये खाद उस टाइम डालनी है जब उसको पानी की ज़रूरत होगी। पौधे को पानी की ज़रूरत किस टाइम होती है? जब भी आप पौधे की मिट्टी को हाथ लगाएं वो आपको भुरभुरी महसूस हो और आपके हाथ के साथ ना चिपके, तो ये पौधे को पानी देने का बेहतरीन टाइम होता है। अगर पौधे की मिट्टी आपके हाथ के साथ चिपक जाती है, वो बहुत ज़्यादा गीली होती है, उस सूरत में पानी मत डालें, वो ओवर वाटरिंग हो जाएगा और बहुत ज़्यादा ड्राई हो तब भी पौधा ख़राब हो जाता है। इसलिए पौधे को हल्का नम हो, उसकी मिट्टी हल्की नम हो, तब आप इसमें खाद या पानी डाला करें। तो अब आपने money plant के चारों तरफ से किसी भी टूल की मदद से आपने इसकी मिट्टी को हल्की हल्की खुदाई करके बाहर निकाल लेना है। जैसा कि आप जानते ही हैं, जो money plant होता है इसकी जो रूट्स हैं वो सरफेस एरिया पे होती हैं, इसलिए आपने इसके जो तने हैं इनके पास नहीं करना है, बल्कि गमले की साइड से आपने इसकी खुदाई करनी है और तकरीबन एक से दो इंच तक की मिट्टी आपने बाहर निकाल लेनी है। उसके बाद ये जो आपने खाद तैयार की है इसकी दो मुट्ठी आपने इसके चारों इतराफ में डाल देनी है, इसकी लेयर बैठा देनी है। और फिर अब आपने वापस जो गमले से मिट्टी निकाली थी वो आपने पौधे के चारों इतराफ में डालकर इसको वापस भर देना है और फिर आपने money plant को अच्छे तरीके से पानी डाल देना है। तो ये आपके पौधे को एक ज़बरदस्त खाद मिल चुकी है। ये एक नेचुरल खाद है, एक कुदरती खाद है, इसमें कोई भी केमिकल नहीं है। money plant एक ऐसा पौधा है जो कि घर के खुशहाली लाने में मददगार साबित होता है। money plant एक ऐसा पौधा है चौबीस घंटे ऑक्सीजन खारिज करता है और आपको फ्रेश ऑक्सीजन मुहैया करता है। तो money plant को आप अपने घर की जीनत का हिस्सा ज़रूर बनाइए। ये पौधा अगर आपके घर में नहीं है तो आप एक बार इसको नर्सरी से ले आइए। तो इस एक पौधे से ही हज़ारों पौधे तैयार हो जाते हैं, आपको दोबारा नर्सरी से परचेज करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो money plant आप अपने घर में लाजमी लगाइए। मैंने आपको इसमें जो प्याज के छिलके बताए हैं, तो प्याज के जो छिलके होते हैं इसमें एनपीके बहुत ज़्यादा पाया जाता है। अमूमन पौधों में केमिकल खाद का इस्तेमाल होता है और जो केमिकल इस्तेमाल होता है वो इसलिए करते हैं क्योंकि उसमें एनपीके पाया जाता है। और अगर आप इसमें प्याज के छिलके ऐड करेंगे तो प्याज के छिलकों में एनपीके ही पाया जाता है और इस तरह आपको केमिकल खाद भी इस्तेमाल नहीं करनी पड़ती। तो जो लोग केमिकल खाद को पसंद नहीं करते हैं वो एनपीके तौर पर प्याज के छिलकों का ये जो पाउडर है इसको यूज़ किया करें। तो उनके पौधे के जो एनपीके है यानी कि नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटाशियम, ये तीनों ज़रूरतें उसकी पूरी हो जाती हैं। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो आप मेरे चैनल का विजिट कीजिए। money plant से रिलेटेड मैंने बहुत सी वीडियोस अपलोड कर रखी हैं। मुझे उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियोस बहुत ज़्यादा पसंद आएंगी। और आज की वीडियो के हवाले से अगर आपको कोई क्वेश्चन पूछना हो तो comment सेक्शन में ज़रूर पूछेगा, मैं इंशाल्लाह आपको उसका ज़रूर जवाब दूंगी। इसके साथ साथ मैं आपको ये भी बताती चलूँ कि ये खाद आपने महीने में एक बार अपने पौधे में लाजमी डालनी है। और इसके साथ ही अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो आप इसको लाइक कीजिए और आप इसको सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि मेरे आने वाली हर नई वीडियो के साथ आप अपडेट रह सकें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।